तो दोस्तों सब से पहले हमें अपना उपर फोन मिल जाता है इसे निकालते हैं बाहर बाद में देखेंगे फोन को बाकि कोंटेंट्स देख लेते फिर यह cover अटाक के उपर हमें charger मिल जाता है इसको भी निकाल के देखेंगे फिर हमें earphone और इसका stylus और फिर फिर हमें earphone charging cable मिल जाती है तो दोस्तों एक एक करके सारी चीज़े देखते हैं और बाकी इसकी user manual वगरा है इसमें तो box को रखते हैं side में और देखते हैं क्या-क्य मिलता है तो गाइस सबसे पहले तो हमें micro USB charging cable मिल जाती है इसको रखते side में फिर गाइस हमें यह charger मिल जाता है इसमें इस पर कुछ भी labeling नहीं है हाँ यह रहे यह है 2.4 वाल्ट का charger फिर हमारे पास इसका छोटा सा stylus और फिर हमें मिलती है इसकी earphone तो दोस्तों फटा-फट से हम earphone अपने phone को देखते हैं तो guys phone की बात करें तो phone पे पीछे कोई camera नहीं मिलता है यहां side में मिलता है video recording real camera और यहां पर dual camera है इस phone में जो की एक selfie के लिए और एक dual है और यहां पर इसका यह बटन और फिर यहां पर यह वीडियो के लिए stop button यहां पर on off button फिर यहां पर य हैं और अब इसको switch on कर लेते हैं तो guys देखो ओन होते ही ऐसे ऐसा मिलता है हमें नजारा तो guys phone हमारे हाथों में है और इसका stylus लेते हैं आपको पहले stylus दिखा जाते हम वर्क करवाके इसका यह दबाना है फिर यह तो guys इसे एक बार यहां यह वाला दबाता है और फिर यह दबाता है फिर देखिए इसमें तीन गेम्स में मिल जाता है सबसे पहला है fruit निंजा फिर angry birds फिर इसको बान और फिर fishing वाला गेम है और एक और फीचर है इसमें movie देखने के लिए stylus को रखते साइड में इसका जो यह वाला यह खुल जाता है अभी मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूं so guys देखिए इसकी खुल चुका है तो दोस्तों यह खुल चुका है और यहां पर इसके साइड में camera इसका camera भी दिखाऊंगा मैं और आब इसकी screen को यहां से बंद कर देते हैं और यहां पर को कहा गय तो यहां पर हमें एंटीना भी मिल जाता है रेडियो सुनने के लिए बहुत बड़ा एंटीना है देख सकते हो इसको बंद करते हैं अगली इंट्रेस्टिंग वीडियो में तो दोस्तों बाइबाइब जैहन जैभा